Welcome back guys, आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि Letrozole tablet को लेने के बाद में अंडा किस दिन रिलीज होता है, किस दिन ovulation होता है और हम कैसे पता कर सकते हैं कि Letrozole tablet को लेने के बाद इस दिन अंडा रिलीज होगा। इन सभी डाउट्स को हम लोग एक एक करके इस video में डिस्कस करेंगे। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर और बिना किसी देरी के आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, जो Letrozole tablet है, अगर आप प्रेगनेंसी कंसीव कराने के लिए इन टैबलेट्स का यूज़ कर रहे हो तो हम लोग ovulation induction में इन टैबलेट्स को यूज़ करते हैं और पाँच दिन का इन टैबलेट्स का कोर्स होता है और जो डोज है वो भी अलग अलग होती है, पेशेंट की एज, वेट और कितना अटैम्प्ट है उसका इन टैबलेट्स को यूज़ करने का, उसके अकॉर्डिंग जो यूजली डोज है वो 2.5 mg की होती है और 5 mg की भी डोज रेकमेंड की जाती है और मैक्सिमम जो डोज है इसकी वो 7.5 mg की भी होती है। जो सिंगल टैबलेट है वो आपको दिन में एक बार लेनी होती है। रेकमेंड टाइम आपका सोने से पहले का होता है और पाँच दिन तक आपको इन टैबलेट्स को लेना होता है। तो सपोज करो कि किसी भी फीमेल का पीरियड साइकिल किसी भी मंथ की पहली तारीख को आया और जो मैंने आपको बताया कि इन टैबलेट्स को आपको दिन में एक बार लेना होता है, तो यूजली हम लोग इन टैबलेट्स को पीरियड साइकिल के दूसरे दिन रेकमेंड करते हैं स्टार्ट करना। और कभी-कभी जो डॉक्टर हैं आपके वो आपको सातवें दिन भी इन टैबलेट्स को लेना एडवाइस कर सकते हैं आपकी कंडीशन के हिसाब से। तो सपोज करो कि आपको किसी भी मंथ की पहली तारीख को पीरियड्स आए, सेकंड डे पर आपने इन टैबलेट्स को लेना स्टार्ट किया, पाँच दिन का इनका कोर्स था, छः तारीख को आपका ये जो कोर्स है वो कंप्लीट हो गया। तो जिस भी तारीख को आपने इन टैबलेट्स का कोर्स पूरा किया उस तारीख से लगभग पाँच दिन से दस दिन के बीच में आपको ovulation हो जाता है। ये तो था कि आपने आईडीए से कंफर्म किया कि आपको ovulation इन दिनों पर होगा, जो रिसर्चेज थी उनके बेसिस पर मैंने आपको बताया। और दूसरा तरीका है कि आप या तो ovulation test कार्ड से कंफर्म कर सकते हो हंड्रेड परसेंट कि आपको ovulation किस दिन होना है। उसके लिए आपको मार्केट में जाना है, ovulation टेस्ट कार्ड आप परचेज़ कर सकते हो। जैसे I know काफ़ी famous branded ovulation test card है जो कि एल एच हार्मोन को डिटेक्ट करने में यूज़ किया जाता है, इसको एल एच टेस्ट कार्ड भी बोलते हैं। इन टेस्ट कार्ड को आप यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट की तरह ही यूज़ कर सकते हो। जो यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड है वो सुबह खाली पेट यूज़ करने होते हैं, लेकिन जो ovulation डिटेक्शन टेस्ट कार्ड होते हैं उनको आपको दोपहर के समय यूज़ करना होता है। और दूसरा तरीका है फोलिकुलर मॉनिटरिंग, जो कि अल्ट्रासाउंड की तरह ही होती है। आपको अल्ट्रासाउंड सेंटर में विजिट करना है, वहाँ पर जो भी सोनोलॉजिस्ट होंगे या फिर गायनोकोलॉजिस्ट होंगे वो मॉनिटर करेंगे कि किस दिन आपका अंडा रिलीज़ होना है, किस दिन अंडा रप्चर होना है।
तो अगर आपका जो फॉलिकुलर का साइज़ है वो 18 से 20 mm तक पहुंच जाता है तो उसके रप्चर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, किसी भी टाइम वो रप्चर हो सकता है। तो अगर आपका फॉलिकुलर का साइज़ 18 से 20 mm तक हो गया है तो आपको उन्हीं दिनों पर रिलेशन बनाना है, क्योंकि उन्हीं दिनों के अराउंड आपको ovulation हो जाना है। तो आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। आशा करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.